तो जैसा कि हम सबको पता है कि Sparsh pension portal पर बहुत सारे अपडेट्स आ रहे हैं, उसमें सबसे लेटेस्ट अपडेट्स हैं वो हमारे लॉगिन से रिलेटेड कि जब अगर हम Sparsh pension portal पे आएंगे और लॉगिन बटन पे क्लिक करेंगे, यूज़र नेम, पासवर्ड और कैप्चा कोड देने के बाद जैसे ही लॉगिन क्लिक करते हैं हमारे पास ओटीपी आता है और अपडेट क्या है कि आपका पासवर्ड चेंज हो चुका है, यानी कि चेंज करने का मैसेज आएगा। तो उसके लिए आपको ओल्ड पासवर्ड डालना है, फिर न्यू पासवर्ड डालेंगे। इसके लिए मैंने आपको एक सेपरेट वीडियो बना करके दिया है जो कि आप यहाँ पर ATH India के चैनल पर आकर के देख सकते हैं। और आपको तो पता है कि हम हमेशा आपके साथ सही और सटीक जानकारी शेयर करते हैं, स्टेप बाय स्टेप शेयर करते हैं, इसलिए मेक श्योर रहे कि आपने ATH India channel को सब्सक्राइब किया हुआ है। और एक चीज़ का और ध्यान रखिएगा कि बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा, सो that जो भी हम ऐसे कंटेंट अपलोड करेंगे वो आप तक पहुंच जाएगा। तो फिलहाल आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि Sparsh pension portal के इस वेबसाइट पे हम लॉगिन भी करेंगे, लाइव लॉगिन करके आपको दिखाऊंगा। पासवर्ड चूंकि हम लोगों ने चेंज कर लिया तो अब हम डैशबोर्ड में जाएंगे और वहां से मैं आपको दिखाऊंगा कि पेंशन स्लिप, PPO, अपना Pay Slip, ये सब चीज़ें कितनी आसानी से आप डाउनलोड कर सकते हैं खुद से। इवन Form 16 को भी डाउनलोड करके देखेंगे। तो सारा कुछ प्रैक्टिकल होने वाला है, स्टेप बाय स्टेप होने वाला है, इसलिए मेक श्योर है कि आप वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। देखिए सबसे पहली चीज़ क्या है कि यहाँ पर हमारे पास वेबसाइट है sparsh dot defence pension dot G O V dot in, यही आपको टाइप करना है। तो आप गूगल क्रोम कहीं पे भी स्पर्श जस्ट टाइप कीजिए अपने मोबाइल फ़ोन से या फिर अपने कंप्यूटर पे, आपके सामने ये वाला पोर्टल ओपन होकर के आ जाएगा। वेबसाइट ये जो आपके सामने ये ओपन कर लेने के बाद अब आपको जाना है लॉगिन बटन पे, और ये देखिए ये लॉगिन का बटन है। जब जैसे ही आप अपने मोबाइल फ़ोन या कंप्यूटर में ओपन करेंगे ये लॉगिन का बटन दिखेगा, जस्ट इस पर आपको क्लिक कर लेना है। यूज़र नेम और पासवर्ड डालने के बाद नीचे में आपको अपना कैप्चा कोड देना है। तो captcha code as it is जो भी चीज़ें ऊपर में मेंशन रहती है सेम चीज़ें आपको यहाँ पे टाइप कर देना होता है। उसके बाद हम लॉगिन बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही लॉगिन बटन पे क्लिक करेंगे हमारे सामने टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन का ऑप्शन आ चुका है। तो यहाँ पर हम टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन यानी कि जो ओटीपी हमारे फोन पर आया है बस ये ओटीपी हम यहाँ पर एंटर कर देंगे और उसके बाद जस्ट सबमिट बटन पे क्लिक कर लेना है। अब देखिए आपने जैसे ही सबमिट बटन पे क्लिक किया आपके सामने ये डैशबोर्ड ओपन होकर के आ जाएगा। बस आपको ध्यान रखना है कि जो ओटीपी आपके फोन पे जा रहा है वो सही तरीके से आप इनपुट करें, और अगर ओटीपी आप सही से इनपुट नहीं कर पा रहे, कुछ प्रॉब्लम आ रही है या आपके मोबाइल पे ही ओटीपी नहीं आया, नीचे में एक रीसेट का ऑप्शन होता है, वहां पे आप क्लिक करोगे दोबारा से ओटीपी जनरेट होगा, लेकिन ओटीपी आपके फोन पे आता है और उसके बाद आप प्रॉपरली डैशबोर्ड में, स्पर्श के डैशबोर्ड में लॉगिन कर सकते हैं। अब देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि यहाँ पर आपको चार ऑप्शन मिलते हैं। देखिए अब ये शुरू से बहुत पहले से ही ये ऑप्शन आ रहा है, my documents, life certificate, track service request और अपडेट पर्सनल डिटेल्स का। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और बेसिकली क्या है कि ये जो ऑप्शन है आपको यहाँ पे लेफ्ट साइड में दिख रहा है ट्रैक और Life Certificate और आइडेंटिफिकेशन, my profile, grievance, my documents और सर्विस रिक्वेस्ट का, ये जो है इधर रिसेंटली यानी कि चार पांच महीने पहले ऐड किया गया। पहले ये सर्विसेज नहीं शो होती थी, सिर्फ राइट साइड वाला होता था। तो आपका काम वैसे भी चल जाएगा। देखिए Welcome to Sparsh portal, यहाँ पर आपको होम पेज में इस तरीके का मैसेज है। अब इसी पोर्टल से ना आप सब कुछ ट्रैक कर सकते हैं, ए टू जेड एवरीथिंग। तो जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग के टाइम पे बताया कि आप अपना Pay Slip, Form 16 या फिर PPO, Corrigendum PPO आसानी से आप Sparsh Pension Portal से डाउनलोड कर सकते हैं और वो मैं आपको लाइव प्रैक्टिकली करके दिखाता हूँ। सबसे पहले आपको आ जाना है माई डॉक्यूमेंट्स पे, बस हो गया आपका काम। माई डॉक्यूमेंट्स पे ही आपको सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। जैसे कि यहाँ पर आप देख ही सकते हैं पेंशन स्लिप का ऑप्शन आ रहा है, तो आपको पेंशन स्लिप डाउनलोड करना है, बस इस पे एक सिंगल क्लिक कीजिएगा, आपका पेंशन स्लिप डाउनलोड हो जाएगा। ये देखिए कुछ ही सेकंड्स में डाउनलोड हो जाता है। उसके बाद आपको PPO डाउनलोड करना है, जस्ट PPO पर क्लिक करना है। और जो पेंशनर्स Sparsh के आने से पहले के आए थे तो उनका Corrigendum PPO होता है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। मतलब कि Sparsh आने से पहले आप रिटायर्ड हो गए तो उनको पेंशनर का PPO नहीं, उनको पेंशनर का Corrigendum PPO डाउनलोड करना है। तो बस आप एक सिंगल क्लिक करो, आपके सामने Corrigendum PPO डाउनलोड होकर के आ गया है। सेम इसी तरीके से पेंशन का इंटाइटलमेंट यहाँ से एक सिंगल क्लिक में डाउनलोड हो जाता है। उसके बाद आपको डिक्लेरेशन यहाँ से देखना है, बस एक सिंगल क्लिक कीजिए, डिक्लेरेशन भी आपके सामने है। इतना ही नहीं, Form 16 चाहिए, बस क्लिक कीजिए, ईयर सेलेक्ट कीजिए 2024, सर्च बटन पे क्लिक कीजिए, या फिर अगर आपको 2023 सेलेक्ट कर रहे हैं आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। तो Form 16 भी आप आसानी से यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो जिनका भी Form 16 अवेलेबल होगा वो यहीं से निकाल सकते हैं। तो इस तरीके से बेसिकली आपका ये डैशबोर्ड काम करता है, जहां से आपका pension slip, corrigendum PPO, entitlement, Form 16, declaration सब कुछ एक जगह से डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये तो बहुत आसान हो गया। I hope कि अगर आप वीडियो को शुरू से अभी तक देखे होंगे तो चाहे वो कोई सा भी पेंशनर हो, अपने मोबाइल फ़ोन से इजी वे में ऑपरेट करके ये डाउनलोड कर सकता है। अब बात आ गई ये कि इसके अलावा जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो है आपका Life Certificate. क्योंकि हमेशा ये अपडेट दिया जा रहा है कि Life Certificate को जितनी जल्दी हो उतनी जल्दी आप अपना लाइक फिलअप कर लीजिए, सो that, uh, कि आपका पेंशन रुके नहीं। क्योंकि अगर जीवन प्रमाण पत्र सही से फिलअप नहीं होगा आपका पेंशन रुक सकता है, और ये सच में मतलब ऐसा होता है, ये प्रॉब्लम आप फेस कर सकते हैं। तो इसका सॉल्यूशन क्या है कि आपको क्या करना है कि Life Certificate यहाँ लेफ्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हो, या फिर आपके पास एक ऑप्शन और है कि आप यहाँ से डायरेक्ट होम पेज पे चले जाइए। ये देखिए अभी मैं होम पेज पे जा रहा हूँ, ये डैशबोर्ड अभी आपके सामने ओपन हो जाएगा, जो मेन पेज था, होम पेज कहने का मतलब वही है। तो ये देखिए यहाँ पे ये जो चार ऑप्शन है ये दिखने लगेगा। अब यहीं पर एक ऑप्शन आ रहा है Life Certificate का, ये आप क्लियरली यहाँ पे देखो। तो बस आपको इस वाले बटन पे क्लिक करना है। अब जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पर कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा, और यहीं पे देखिए आपका आइडेंटिफिकेशन ड्यू डेट होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट। आइडेंटिफिकेशन ड्यू डेट कहने का मतलब क्या है ना कि लाइक आपका यहाँ पे अब जैसे कि आप इस वाले केस में देख सकते हैं कि आइडेंटिफिकेशन ड्यू डेट दिखा रहा है 31 अक्टूबर 2024, तो 24 तक आप सिक्योर्ड हैं। अब आपको 31 अक्टूबर 2024 में ही Life Certificate सबमिट करना है, तब तक आपका पेंशन कहीं कोई रुकने वाला नहीं। लेकिन यही कुछ पेंशनर्स ऐसे जिनका नवंबर 2023 दिखा रहा है, January 2024 दिखा रहा है, उनको तो एनी हाउ सबमिट करना पड़ेगा, क्योंकि नवंबर का टाइम जो है वो Sparsh ने बढ़ा करके जून 2024 कर दिया है। तो अब जून तक भी अगर आप सबमिट नहीं करेंगे तो फिर तो मामला फंसेगा, और एक बार अगर Sparsh से पेंशन आना रुक जाएगा तो फिर आगे उसको रिकवर करना, फिर दोबारा से री इनिशिएट कराना बहुत टिपिकल होने वाला, बहुत मुश्किल होने वाला। इसलिए मैं आपसे रिकमेंड करता हूँ कि आप ज़रूर ध्यान दें कि आपका Life Certificate अपडेटेड है या नहीं। यही कुछ चीज़ें हैं जो आपको अपना ध्यान रखना चाहिए। वैसे इसके अलावा कुछ और भी ऑप्शन है जो कि मैं आपको बता ही देता हूँ। जैसे कि यहाँ पर देखिए ट्रैक सर्विस रिक्वेस्ट का ऑप्शन आता है, फिर नीचे में आता है अपडेट पर्सनल डिटेल्स का। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आपका मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, आपका Aadhaar number, PAN card, bank account detail, सब कुछ यहाँ पर अवेलेबल रहता है पर्सनल डिटेल वाले में। तो इसको ज़रूर मेक श्योर चेक करें कि ये आपका सही से फिलअप होना चाहिए। यहाँ पर देखिए जैसे ही आप अपडेट पर्सनल डिटेल्स पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये Aadhaar number, PAN, mobile, email और जो मैंने आपको बताया बैंक अकाउंट डिटेल्स, ये चीज़ें आपके सामने प्रॉपर वे में आ जाएंगी। अब इसे आप चाहे तो एडिट कर सकते हैं। एडिट करने के लिए भी ऑलरेडी मैंने आपको बताया हुआ है, बस इस पर आपको टिक मार्क करना है और ये एडिट हो जाएगा। इसके अलावा भी बहुत सारे ऑप्शन है sparsh pension portal पे जो टाइम टू टाइम मैं आपको अपडेट करता ही रहता हूँ कि किस तरीके से आपको परफॉर्म करना है। और मेरा ये मिशन है और मेरी ये सोच है कि हमारे जितने भी पेंशनर्स हो, चाहे वो बुजुर्ग पेंशनर्स हो या जो न्यू कमर पेंशनर आ रहा है, उनको Sparsh ऑपरेट करने में कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए, क्योंकि हमने हर एक वीडियो प्रैक्टिकल बताया है, स्टेप बाय स्टेप बताया। तो I hope कि आपको सारे कॉन्सेप्ट समझ में आ गए होगा। मे बी ऐसा सिचुएशन आता है कि हमारे कुछ पेंशनर्स बहुत ज़्यादा बुजुर्ग हो गए, उनको मोबाइल फ़ोन ऑपरेट करने में प्रॉब्लम आ रही है और उनका डेटा Sparsh में माइग्रेट हुआ है, तो उनको मैं बस यही रिकमेंड करता हूँ कि आप अपने घर में किसी बच्चे को बोले और वो sparsh pension portal को ऑपरेट कर लेगा। लेकिन आपको अलग से कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, किसी से कुछ पूछने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अब जब Sparsh आ गया है तो ना चाहते हुए भी आप Sparsh को सीख लीजिए। देखिए Sparsh के आने से इतना तो ज़रूर हुआ है कि हमारे बहुत सारे पेंशनर्स परेशान हुए हैं, उनको Life Certificate, जीवन प्रमाण पत्र भरने में बहुत प्रॉब्लम हुआ है। दैट इज द रीज़न कि ये जो है डेट बढ़ा करके इसको जून 2024 तक किया गया, जबकि ये नवंबर का ही डेट था। तो इसलिए क्या कर सकते हैं, अब जब sparsh portal आ गया तो सीखना तो हमें पड़ेगा ही। तो सीखने के लिए हम थोड़ा सा इसको अगर ऑपरेट करेंगे, खुद से चलाएंगे, बहुत ईजी लगने वाला है आपको। तो आप कोशिश भी करें कि अपना खुद से ऑपरेट करें। अब इसमें नए नए फीचर्स भी आ रहे हैं, जैसे कि अभी सिक्योरिटी इन्हांस कर दिया गया है कि आपका ओटीपी आएगा। ऐसा नहीं कि अगर आपने यूज़र नेम पासवर्ड किसी को बता दिया तो वो लॉगिन कर लेगा। पहले तक क्या होता था कि आपकी यूज़र नेम पासवर्ड से कोई भी कहीं से लॉगिन कर सकता था, लेकिन आज के डेट में क्या है कि आप देखते हैं, मैंने आपको अभी लाइव करके भी दिखाया कि आपके फ़ोन पे पहले ओटीपी मांगेगा तभी कोई इसके अंदर डैशबोर्ड में जा सकता है। तो ये ये सब चीज़ें अच्छी हैं। अब जिनका मोबाइल नंबर में प्रॉब्लम है या फिर कुछ ऐसा प्रॉब्लम है तो उनको क्या करना होगा कि लाइक आपको सबसे पहले अपना मोबाइल नंबर अपडेट करना होगा। ये बाहर से भी कर सकते हैं, अंदर लॉगिन करके भी कर सकते हैं। तो दोनों ऑप्शन मैंने आपको ऑलरेडी प्रैक्टिकली बताया हुआ है, उन सबके लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो इसके अलावा अगर आपके मन में कोई सवाल रह जाए, कोई क्वेश्चन हो, क्वेरीज हो, नीचे कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। और अगर आप कोई सुझाव देना चाहते हैं, एडवाइस देना चाहते हैं, हमारे साथ जरूर शेयर कीजिए। तो फिलहाल आज की इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए सलाम, दुआ और कम प्रणाम, सत श्री अकाल। कीप वॉचिंग, कीप स्माइलिंग, अपना और अपने साथ सबका ख्याल रखें। जय हिंद, वंदे मातरम।